दोस्तों, सीटीईटी यानी कि सेंट्रल teacher eligibility test का Exam Date अभी तक नहीं आया है 2017 का। सब लोग उसका वेट कर रहे हैं, लेकिन इस टाइम में आपको क्या करना चाहिए या किस तरीके से आप अपनी रणनीति बना सकते हैं, उसकी बात हम इस वीडियो में करने वाले हैं। तो आप पूरा वीडियो जरूर देखिए दोस्तों। थोड़ा सा लंबा ये वीडियो हो सकता है, हमारे बाकी वीडियो की तरह उतना इंटरेस्टिंग नहीं होगा, लेकिन आप प्लीज इसको बेयर कीजिए। अगर आप ये पूरा वीडियो देख लेते हैं तो निश्चित ही कुछ ना कुछ परिवर्तन जरूर आएगा। तो दोस्तों नमस्कार, your online partner में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों अभी हमारे पास दो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन कि हम एग्जाम का वेट करें, टेंशन में रहें कि एग्जाम डेट अभी तक क्यों नहीं आया, पिछले साल तो जुलाई में notification आ गया था, इस बार अभी तक क्यों नहीं आया, तो उस लेके चिंता में रहे, बाद बहुत सारे वीडियोस देखे, कमेंट करें, पूछें कि कब आएगा भाई, क्या हो रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है, डिले क्यों हो रहा है, ये सब करते रहें। या दूसरी बात, लाखों लोगों में से जो कुछ हजार लोग हैं जो इस समय को एज अ अपॉर्चुनिटी ले रहे हैं कि इस समय का हम फायदा कैसे उठा सकते हैं, हम उन लोगों के लिस्ट में आ जाएं, ये दूसरा ऑप्शन है। तो अगर आप पहला ऑप्शन सोच रहे हैं कि हम वेट करें और देखें जब रिजल्ट एग्जाम आएगा, एग्जाम डेट, उसके बाद notification आएगा, उसके बाद करेंगे, तो फिर आप इस वीडियो को देखना छोड़ सकते हैं। लेकिन अगर आप दूसरा ऑप्शन सेलेक्ट करना चाहते हैं कि अभी जो हमारे पास समय है, क्या ये समय एग्जाम जो डिले हो रहा है वो हमारे लिए अपॉर्चुनिटी बन सकता है, अगर ऐसा आप सोचते हैं तो प्लीज आप इस वीडियो को देख लीजिए। तो दोस्तों इसके बारे में कुछ बात हम करेंगे। आपको पता ही है कि सीटीईटी कितना बड़ा एग्जाम है। आजकल सेंट्रल गवर्नमेंट स्कूल से लेके प्राइवेट स्कूल्स जितने भी हैं सब जगह सीटीईटी के थ्रू ही जो है टीचर्स को अप्लाई करने के लिए दिया जाता है। तो इसका, इसका इंपॉर्टेंस दिनों दिन बढ़ते जा रहा है। तो ये बात तो एक तरफ है ही। तो उसके लिए अब हम किस तरीके से अभी के समय में हम क्या कर सकते हैं उस चीज पे अगर हम लोग डिस्कस करें तो दोस्तों समय तो देना पड़ेगा। आपने यूट्यूब पे कोई वीडियो देख लिया कि आ, एक महीने में सीटीईटी की कैसे तैयारी करें, दो महीने में कैसे करें, ऐसा नहीं होता है दोस्तों। ठीक है, कोई ऐसे भावी बिरले होते हैं जिनके पास की ऐसी कोई शक्ति होती है, लेकिन मेहनत तो करना पड़ेगा, टाइम तो देना पड़ेगा। तो ये जो टाइम हमें मिल रहा है इसका हमें यूटिलाइज करना पड़ेगा। इसके लिए हम आपको तीन चीज अभी रेफर करेंगे। एक तो आपका टेक्स्ट बुक्स, दूसरा मैग्रू हिल, हिल एजुकेशन का बुक्स, और तीसरा एनसीईआरटी का बुक्स। तो ये तीन चीज आपको हम रेफर करने के लिए बोलेंगे। और इसमें जिस चैप्टर को आप बना रहे हैं, आप अपना, आप प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन भी अपने साथ रखिए, और जिस चैप्टर को आप बना रहे हैं उस चैप्टर से रिलेटेड आप प्रीवियस ईयर्स में क्वेश्चंस देखिए कि किस तरीके का क्वेश्चन आया है। और जब आप वो चैप्टर पढ़ने के बाद वो प्रीवियस ईयर का वो पार्ट बनाएंगे और देखेंगे कि अरे ये तो बहुत इजीली बन जा रहा है, तो वो कहीं ना कहीं आपको कॉन्फिडेंस देगा और आपको मतलब बूस्ट करेगा, बूस्टअप करेगा। तो ये बहुत मतलब क्या कहते हैं, सेल्फ मेजरमेंट बोलते हैं, जिसका किसके लिए मैंने एक वीडियो बनाया था how to crack CTET exam, तो उसमें ये सारी बातें मैंने की थी। तो दोस्तों प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस Text books, McGraw Hill education की बुक और एनसीईआरटी की बुक, ये चीज आप अपना रखिए। और सबसे पहले आप प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन देख के मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक का चयन करिए। तो दोस्तों तैयारी से रिलेटेड कुछ बात हम भी आपसे शेयर करना चाहते हैं कि जो भी हमारा पेडागोजी सब्जेक्ट है, सीडीपी और पेडागोजी सब्जेक्ट जो भी है, इससे रिलेटेड चीजों पे आप फोकस करिए। अगर इस पे हम फोकस करते हैं तो पेपर वन का 60% और पेपर टू का 53% के लिए आपको सोचना नहीं है फिर। तो इस चीजों पे हमको अभी ज्यादा फोकस करना है। तो जब उनको उनकी तैयारी करना है और उनको पढ़ना है तो उसमें हमको कम से कम 80% एक्यूरेसी रखना है कि जब हम पढ़ लिए और सपोज आप टेस्ट ले रहे हैं अपना खुद का या मॉक टेस्ट दे रहे हैं उससे रिलेटेड, तो उसमें आपको एक्यूरेसी ज्यादा रखना है, मतलब 80% से कम एक्यूरेसी नहीं रखना है। तो अगर इस पे आप पहले फोकस करते हैं और अभी से मतलब क्योंकि लास्ट टाइम मोमेंट में क्या होता है चलिए वो भी हम डिस्कस करेंगे, लेकिन अभी अगर उस सब्जेक्ट पे आप ज्यादा फोकस करते हैं और उसका एक्यूरेसी लेवल मेंटेन करने का कोशिश करते हैं तो अभी ये उचित समय है, लास्ट टाइम पे ये नहीं हो पाएगा। तो इससे क्या होगा क्या कि आपका मतलब आ, अच्छा नंबर ऑफ क्वेश्चंस, ज्यादा से ज्यादा नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो है दोनों पेपर का आपका कवर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद कहा जा रहा है कि plan your test taking strategy. जैसा मैंने अभी बोला कि जैसे कि आपने कोई सब्जेक्ट पढ़ा, ठीक है, सीडीपी आपने पढ़ा, तो उसके बाद आप टेस्ट लीजिए, खुद का टेस्ट लीजिए, ठीक है। और मतलब कि जिस तरीके से आप एग्जाम में टेस्ट देते हैं उस उस तरीके से टेस्ट लीजिए और इतना टेस्ट लीजिए, इतना टेस्ट लीजिए खुद का आप कि आप जब एग्जाम में बैठने जाएं आपके आपके लिए आपके लिए कुछ नया ही नहीं लगे, ये तो मैं डेली दे रहा हूं, मतलब इस तरीके का लगे। नहीं तो अगर आप वो घर में टेस्ट नहीं करेंगे, बस पढ़ते जाएंगे पढ़ते जाएंगे, तो जिस दिन आप एग्जाम हॉल में जाएंगे सब कुछ आपको नया लगेगा, अरे ये ओ एम आर सीट में कुछ उल्टा पुल्टा आ गया, ये कैसे हो गया, तो मतलब उस चीजों में इतना उलझ जाएंगे कि फिर आप जो है सब्जेक्ट से हैबिचुएटेड नहीं हो पाएंगे। तो टेस्ट आप घर में इतना लीजिए, कोई भी चैप्टर पढ़िए, कोई भी मॉक टेस्ट मिले तो मतलब वो मेरे हिसाब से ज्यादा फायदा करता है, क्योंकि जब भी आप टेस्ट देते हैं तो आप पूरी तरीके से उस पर फोकस करते हैं और तो उस टाइम आपको पता नहीं होता है क्या कि जो उसमें मतलब आंसर देखना है या क्या ऑप्शंस है, चाहे मतलब वो नहीं रहता है, पूरा एकदम माइंडसेट टेस्ट कराता है, तो उसमें जो भी आप कर लीजिएगा वो अच्छे से कवर हो जाएगा। तो ये एक बड़ी बात है। कहता है कि save your time by not attempting the questions you are not comfortable. ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है दोस्तों कि जब भी आप टेस्ट दे रहे हैं, मतलब ये जब आप घर में भी टेस्ट ले रहे हैं उसमें भी आप यही करिए कि मान लीजिए आपने क्वेश्चन नंबर वन देखा, बहुत हार्ड निकल गया। एक तो आदमी का कॉन्फिडेंस लेवल वहीं गिर जाता है। दो देखा वो भी नहीं बन रहा है, तीन देखा वो भी नहीं बन रहा है, कोई चिंता की बात नहीं है। आप जो अभी फर्स्ट राउंड चल रहे हैं तो आप सिर्फ वही क्वेश्चन बनाइए जिसमें कि कंफर्टेबल है। हम लोग क्या करते हैं, एक दो देखा नहीं बन रहा है तो अब तीसरा में हमको लगता है कि इसको तो बनाना ही है कैसे भी, क्योंकि अगर ये भी नहीं बने तो इसका मतलब मेरे से ही कुछ नहीं बन रहा है। अरे दोस्तों, जो आपके लिए डिफिकल्ट है वो सबके लिए डिफिकल्ट हो रहा है। तो आप छोड़ते जाइए, देखते जाइए कि आप कहां से बना रहे हैं, तो जिसमें आप कंफर्टेबल हैं उस चीजों को पहले बनाइए। उसके बाद मैं गारंटी देता हूं कि जिसको आप शुरू में हार्ड समझ रहे थे, आधे घंटे बाद वही आपके लिए उस टाइम जितना हार्ड लग रहा था उससे तो थोड़ा सा इजी जरूर हो जाएगा, क्योंकि जब आप और सारे क्वेश्चंस देखेंगे उससे रिलेटेड तो कुछ कुछ चीजें दिमाग में आने लगती है। ये बहुत ही प्रैक्टिकल बात है दोस्तों। जैसा मैंने बोला already, give more mock test, तो मॉक टेस्ट जितना भी ज्यादा आप लीजिए और हर मॉक टेस्ट आप एग्जाम के तरह ही दीजिए। जिस तरीके से आप मतलब करो या मरो वाली बात होती है, एग्जाम हॉल में बैठना है तो मुझे ऐसे करना है, तो बिल्कुल वही बात कीजिए। और उसमें कहता है स्पीड मैटर्स, बिल्कुल सही बात है दोस्तों। बहुत लोगों ने मेरे पास मुझे कहा था क्या कि अरे ढाई घंटे का एग्जाम होता है, जो जिन्होंने अटेम्प्ट नहीं किया था, लेकिन जब उन्होंने अटेम्प्ट किया तो अरे यार ढाई घंटे तो कैसे पार हो गया पता नहीं चला। तो बेसिकली आपको स्पीड तो मेंटेन रखना, इसलिए मैंने बोला कि जो कंफर्टेबल जिसमें आप उसी को बनाइए। हम क्या करते हैं, दो तीन चार क्वेश्चन में इतना समय दे देते हैं कि लगता है बन जाएगा बन जाएगा बन जाएगा, नहीं बन रहा है, अरे ये कैसे मेरे से नहीं बन सकता है, मतलब इस सब तरह की बातें दिमाग में आने लगती है। छोड़ दीजिए ना उसको, बाद में समय मिलेगा तो बनाएंगे। उस दस मिनट में, उस पांच मिनट में अगर आप इधर पांच छह क्वेश्चन सॉल्व कर ले रहे हैं तो वो बड़ी बात है। तो स्पीड मैटर करता है। और आप कोशिश करिए कि 150 क्वेश्चन है तो उसे 150 मिनट में सॉल्व करिए, मतलब एक क्वेश्चन के लिए आपको एक मिनट देना है, ताकि बाद का जो समय है उसको आप रीचेकिंग में या फिर से उसको देखने में लगा सकें। और एक बार आप एक घंटे में बना लीजिए और उसके बाद उसको जो है भरना शुरू कर दीजिए। इस बार तो ऑनलाइन एग्जाम होने की भी बात हो रही है। और दोस्तों <clears throat> हाँ, एग्जाम के समय में कहते हैं क्या कि keep this in mind while solving the final paper, avoid information overloading. Generally क्या होता है कि लास्ट मिनट में बहुत सारे स्टूडेंट को मैंने देखा है कि लास्ट मिनट में, मतलब कि अब कल एग्जाम है और आज शाम से, आज दिन से ऐसा पढ़ाई शुरू किया जाता है, ऐसा पढ़ाई शुरू किया जाता है, मतलब लगता है क्या कि आजादी आज ही दिला देना है इंडिया को, इस तरीके से मतलब पढ़ाई शुरू करते हैं लोग। उससे क्या होता है कि वो जो टाइम आप मतलब अपने आप को ओवरलोड कर रहे हैं, नई चीजों से जो ओवरलोड लोड आप अपने आप को करते जा रहे हैं, और एग्जाम, मैंने तो ये देखा है कि इन सब एग्जामों में भी लोग एग्जाम के गेट तक किताब नहीं छोड़ना चाहते हैं, उससे कोई फायदा नहीं है दोस्तों, एकदम बिल्कुल फायदा नहीं है। वो पूरा पूरी जो भी आपने किया हुआ भी है उसको भी खराब करके चला जाएगा। तो मतलब इसी को बोलते हैं इंफॉर्मेशन ओवरलोडिंग हो जाना। तो इंफॉर्मेशन ओवरलोडिंग मत होने दीजिए, वो जो टाइम है आप रिलैक्स होने में लगाइए, रिवीजन करने में लगाइए और आराम से नींद पूरा लीजिए, ठीक है। और अब आप देखिए कि जितना आपका एबिलिटी है उस हिसाब से आप कितने अच्छे से क्वेश्चन पेपर को सॉल्व कर सकते हैं, उस सब, उन सब चीजों पे जो है आप अपने आप को फोकस कीजिए। मतलब अपना दृढ़, आ, मतलब आत्मशक्ति बढ़ाने में जो है ये समय लगाइए। जो पढ़े हुए हैं उसको देख सकते हैं, अच्छा ये तो ऐसे ही ऐसे है, अभी लास्ट में, में आ रहा है अगर ये मैंने नहीं पढ़ा, ये पढ़ लेते कहीं इससे क्वेश्चन आ जाए, ये पढ़ लेते कहीं इससे क्वेश्चन आ जाए, पता चला कि पहले जो पढ़े थे उससे भी भूल गए, अभी जो आप पढ़ रहे हैं वो तो याद नहीं ही रहना है, वो तो गारंटी ही है, फिर भी लोग करते हैं। और दूसरी बात कि कह रहे हैं कि there is no substitute of hard work and calm mind during the examination. बहुत सही बात है दोस्तों कि हार्ड वर्क और काम माइंड, खाली हार्ड वर्क से नहीं चलेगा, खाली काम माइंड से नहीं चलेगा, ये दोनों चीजों का होना एग्जाम हॉल में आपका बहुत जरूरी है। एक तो आप हड़बड़ाइए मत, कितना भी क्वेश्चन हो जाए टफ, कितना भी एक लाइन से आपसे नहीं बने, आप मत हड़बड़ाइए, क्योंकि आप हड़बड़ाएंगे भी तो भी आपको आएगा नहीं। लेकिन अगर आप काम रहते हैं और दिमाग से काम लेते हैं और उस टाइम एकाग्रचित होके आप मेहनत करते हैं उस पर, तो फिर ये बात संभव है कि अगर आपने वो पहले पढ़ा है तो कहीं ना कहीं से आप कोरिलेट उसको कर सकते हैं। लेकिन अगर आप हड़बड़ा गए तो वो जाना ही है। तो ये बहुत बड़ी बात है दोस्तों। तो दोस्तों अगर आप अभी तक इस वीडियो को देख रहे हैं तो निश्चित ही आपको बहुत बहुत धन्यवाद कि आप इतने ज्यादा जो है इस चीजों को लेकर सीरियस हैं और बिल्कुल हमारी ऑल द बेस्ट आपके साथ है। दोस्तों हमारा इस वीडियो बनाने का मकसद बस इतना ही था कि जो समय अभी जा रहा है उसका हम यूटिलाइज कैसे करें। दोस्तों बातें सबको पता होती है, बहुत लोग ये भी सोच रहे होंगे कि इसमें से कोई तो नई बातें नहीं बता रहे हैं। दोस्तों बातें हम सबों को पता है, लेकिन जो समय है वो अगर बीत गया तो शायद वापस नहीं आएगा। तो इस समय को जब भी कि हम, हमें थोड़ा ज्यादा समय मिल रहा है या जो भी समय बचा है उसको एज अ अपॉर्चुनिटी लेके अभी से ही इन सब चीजों को, जो भी बुक्स है उस तरीके से क्वेश्चन पेपर है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स है, हर चीजों को उस तरीके से स्टार्ट किया जाए और उसको अंजाम दिया जाए। मतलब आज आप ये सोच ले कि ऑलरेडी डेट निकल चुका है तो मुझे कैसे पढ़ना है, बस एक महीने बाद एग्जाम है तो मुझे कैसे पढ़ना है। हाँ, लेकिन ऐसा नहीं कि हड़बड़ी में थोड़ा ये पढ़ लिए थोड़ा वो पढ़ लिए, तो किस तरीके से उसको मतलब स्टेप बाय स्टेप करना है उस तरीके से आप मेहनत शुरू कर दीजिए। और दोस्तों अगर आपने इस तरीके से फॉलो कर लिया तो कहते हैं ना कि सीटीईटी में वन टू सिक्सटीन परसेंट ही होता है आउट ऑफ इतने लोगों में से ओनली सिक्सटीन परसेंट लोगों तक का होता है। आप उस सिक्सटीन परसेंट में होंगे और जरूर होंगे, ये मेरा दावा है अगर आपने इसको फॉलो कर लिया तो। तो दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद अगर आप अभी तक इस वीडियो को देख रहे हैं, और अगर मेरा प्रयास पसंद आया होगा तो आप इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा दोस्तों, और बस अभी से अपनी रणनीति बना लीजिए और दोस्तों, अगर आपका इसमें कुछ सुझाव या सलाह है या आपको कुछ कहना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, या अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो भी आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और दोस्तों, इसे शेयर कीजिए लोगों के साथ ताकि हमारे जितने भी भाई बंधु हैं उन्हें ये मतलब बातें तो सबको पता होती है, मैंने ऑलरेडी कहा, लेकिन अभी से हम लोगों को उस चीजों को स्टार्ट करना है। तो चलिए इसी विश्वास के साथ, और जरूर आपको इस बार सफलता मिलेगी, कोई रोक नहीं सकता है। इसी के साथ हम इस वीडियो को यहीं पे खत्म करते हैं दोस्तों। बहुत बहुत धन्यवाद आपको इस वीडियो को देखने के लिए। बाय बाय, जय हिंद।